Hello guys, welcome back to my YouTube channel official biology. आज के इस वीडियो में पढ़ेंगे हम जीन विनिमय, जिसे कहते हैं हम crossing over. तो लिंकेज के बारे में हमने पढ़ लिया था, लिंकेज इनकम्प्लीट, कंप्लीट और कपलिंग, रिपल्सन, सारे प्रकार के लिंकेज पढ़ लिए थे हमने। तो लिंकेज का जस्ट अपोजिट होता है क्या, crossing over, ठीक है। तो जैसे लिंकेज में क्या थे, जीन पास पास स्थित होते हैं, ठीक है, पास पास स्थित होते हैं और एक साथ वो क्या होते हैं, इनहेरिटेड होते हैं। तो इसका जस्ट अपोजिट है कि crossing over में जो है वो जीन क्या होंगे, दूर दूर जाएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हम crossing over क्या होता है। तो crossing over को सर्वप्रथम थॉमस हंट मॉर्गन, ठीक है, जिन्हें कहते हैं टी एच मॉर्गन ने 1912 में प्रतिपादित किया था। तो crossing over को सबसे पहले किसने प्रतिपादित किया था, तो थॉमस हंट मॉर्गन, ठीक है, जिन्हें कहते हैं टी एच मॉर्गन ने 1912 में इसको प्रतिपादित किया था। crossing over क्या होता है, दो होमोलोगस क्रोमोसोम, ठीक है, दो होमोलोगस क्रोमोसोम, दो होमोलोगस क्रोमोसोम या किसे कहते हैं नॉन सिस्टर क्रोमैटिड, ठीक है, दो होमोलोगस क्रोमोसोम या नॉन सिस्टर क्रोमैटिड के बीच जेनेटिक पदार्थ के आदान प्रदान की प्रक्रिया को crossing over कहते हैं, ठीक है। दो होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच जेनेटिक पदार्थ के आदान प्रदान की क्रिया को क्या कहते हैं हम, crossing over कहते हैं। तो यहाँ पे समझिए crossing over क्या होता है, दो होमोलोगस क्रोमोसोम, ठीक है, ये क्या है, दो होमोलोगस क्रोमोसोम है, ठीक है, ये एक क्रोमोसोम हो गया, ये दूसरा क्रोमोसोम हो गया, ये क्या है, दो होमोलोगस क्रोमोसोम है। कैसे हैं ये, होमोलोगस क्रोमोसोम, ठीक है, दो होमोलोगस क्रोमोसोम और ये इसके क्या है, ये सिस्टर क्रोमेटिड है, ये वाला क्रोमेटिड इसका क्या है, सिस्टर क्रोमेटिड है, लेकिन ये वाला क्रोमेटिड इसका क्या है, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड है, ठीक है। तो होमोलोगस क्रोमोसोम, दो होमोलोगस क्रोमोसोम और नॉन सिस्टर, मतलब इसके और इसके बीच क्या होगा, जब जेनेटिक पदार्थ का आदान प्रदान होगा तो इसे ही कहते हैं हम crossing over, ठीक है। तो ये कैसे होती है, जो क्रोमोसोम होते हैं वो क्या करते हैं, इस प्रकार से ये क्रॉस करते हैं, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड, ठीक है। क्या कह रहे हैं, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड जो होते हैं वो क्या करते हैं, क्रॉस ओवर करते हैं, ठीक है। ये इसने क्या कर दिया, क्रॉस ओवर कर दिया, ठीक है। तो जब ये क्या करते हैं, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच क्या होता है, crossing over. मैंने कहा कि जो ये होते हैं, ये क्या है, एक क्रोमेटिड है, ये एक क्रोमेटिड है, ये इसका सिस्टर क्रोमेटिड है, लेकिन ये वाला इसका क्या है, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड है। तो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच जब crossing over, जेनेटिक पदार्थ का आदान प्रदान होता है, तो इसे क्या, क्या कहते हैं हम, crossing over कहते हैं। माना कि ये क्रोमोसोम मैं इस प्रकार से हाईलाइट कर देती हूँ और ये क्रोमोसोम इस प्रकार से है, ठीक है। तो इस प्रकार जब ये क्या बनेगा, दूसरे पीढ़ी में जाएगा, तो ये कैसे दिखेगा, यहाँ पे कैसे दिखेगा, ये ये पूरा कैसे है, ऐसा वाला क्रोमोसोम है, ठीक है। तो इसका जितना इसने क्रॉस किया उतना हिस्सा क्या बन गया इसका, ये वाला, इसका आधा हिस्सा इधर चला गया, ठीक है। दूसरा वाला क्रोमोसोम कैसे होगा, ये क्रोमोसोम जितना क्या किया इसने क्रॉस किया तो इतना ये वाला पार्ट इसका इसका पार्ट इधर चला जाता है, इसका पार्ट इधर आ जाता है, ठीक है। तो ये हो गया इसमें crossing over, ठीक है। तो अब हम रिकॉम्बिनेंट, रिकॉम्बिनेंट की बात करेंगे तो कौन-कौन से इसमें रिकॉम्बिनेंट हुए, ये वाला क्रोमेटिड और ये वाला क्रोमेटिड इनके बीच क्रॉस नहीं हुआ, ठीक है। लेकिन ये वाला क्रोमेटिड और ये वाला, ये वाला और ये वाला क्या हुआ है, क्रोमेटिड रिकॉम्बिनेंट बोलेंगे इसे, क्या कहेंगे हम, रिकॉम्बिनेंट, रिकॉम्बिनेंट क्रोमेटिड, ठीक है। इन्होंने क्या, इन्होंने क्या किया, crossing over हुआ ना इनके बीच, और क्या बना दिया इन्होंने, रिकॉम्बिनेंट। इनके बीच जेनेटिक पदार्थ का आदान प्रदान हो, इसका जेनेटिक पदार्थ इधर आ गया, इसका जो जीन था, अगर इस पे एक यहाँ पे जीन होगा, यहाँ इसका जीन यहाँ चला गया, इसका जीन यहाँ आ गया, तो इसे ही कह रहे हैं हम crossing over. दो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड, दो होमोलोगस और नॉन सिस्टर, ठीक है, ये क्या है, होमोलोगस क्रोमोसोम है, और ये इसका क्या है, नॉन सिस्टर है। तो दो होमोलोगस और नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच जेनेटिक पदार्थ के आदान प्रदान की क्रिया को क्या कह रहे हैं हम, crossing over कह रहे हैं, ठीक है। तो crossing over की क्रिया युग्मक जनन गैमेटोजेनेसिस, ठीक है, crossing over की क्रिया गैमेटोजेनेसिस के दौरान अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट, मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट की पैकाइटिन स्टेज में होता है। जो crossing over होता है गैमेटोजेनेसिस में, जो मियोसिस होता है, मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट के पैकाइटिन स्टेज में crossing over की क्रिया होती है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि जो crossing over है उसका क्या महत्व होता है। crossing over सामग्री के आदान प्रदान से संतानों में भिन्नता आती है। जब क्रोमोसोम के बीच crossing over होगा, ठीक है, तो इसका जीन उसके पास जाएगा, उसका जीन इस, इसके पास आएगा, ठीक है। तो जब दो क्रोमोसोम के बीच क्या होगा, crossing over होगा, तभी तो क्या होगा, संतानों में वेरिएशन आएगी, भिन्नता आएगी, ठीक है। तो ये वेरिएशन भिन्नता में भी महत्वपूर्ण होता है, ठीक। इससे, इससे ही हमें क्या मिलते हैं, नई नई क्या मिलते हैं, कॉम्बिनेशन मिलते हैं। crossing over से लिंकेज से हमें नए कॉम्बिनेशन नहीं मिल रहे थे, लेकिन जो crossing over होता है वो नई कॉम्बिनेशन के लिए महत्वपूर्ण होता है। यह इवोल्यूशन में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है। जो इवोल्यूशन के लिए एक महत्वपूर्ण, अ, होता है crossing over. जेनेटिक मैप के निर्माण की आवृत्ति को crossing over में ही सहायता मिलती है। जो जेनेटिक मैप होता है, जीन मैप में भी क्या होते हैं, इस crossing over महत्वपूर्ण होता है, ठीक है। crossing over एक क्रोमोसोम के जीनों के लीनियर संगठन का प्रमाण है, ठीक है। तो जो crossing over है वो क्या किस लिए महत्वपूर्ण होता है, सबसे महत्वपूर्ण कि ये क्या होता है, इवोल्यूशन में महत्वपूर्ण होता है। और ये क्या करता है, crossing over के परिणाम स्वरूप ही हमें क्या मिलते हैं, नई नई कॉम्बिनेशन मिलते हैं। तो जब नई कॉम्बिनेशन मिलेंगे तभी तो क्या होंगे, नई नई प्रजातियां विकसित होंगी, नई नई प्रकार के कैरेक्टर मिलेंगे, ठीक है। तो crossing over एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है। तो crossing over के कारण ही हमें नई कॉम्बिनेशन देखने को मिलते हैं। तो ये इस प्रकार से इसके महत्व थे, ठीक है। अब देखते हैं हम crossing over के प्रकार। तो कियाज्मेटा के आधार पर जो हम crossing over को देखते हैं, जहाँ पे crossing over होता है वहाँ पे एक संरचना का निर्माण होता है जिसे हम क्याज्मेटा कहते हैं, ठीक है। तो क्याज्मेटा के आधार पर crossing over को बांटा गया है। तो क्याज्मेटा के आधार पर हम देखेंगे कि crossing over कितने प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहले है क्रॉसिंग सिंगल क्रॉस ओवर, ठीक है। तो सिंगल क्रॉस ओवर में क्या होता है, सबसे सरल प्रकार का क्रॉस ओवर है। इसमें क्रोमोसोम के बीच केवल एकल क्रॉस होता है तथा केवल एक ही क्याज्मेटा का निर्माण होता है। तो ये क्या है, एक क्रोमोसोम है, ठीक है, होमोलोगस क्रोमोसोम है, ये क्या है, इसके क्रोमेटिड है, ठीक है। ये एक होमोलोगस क्रोमोसोम है, ये एक होमोलोगस क्रोमोसोम है, ये इसके क्या है, क्रोमेटिड, एक क्रोमेटिड, दो क्रोमेटिड, तीन, चार, चार क्रोमेटिड है, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक क्रोमोसोम, ठीक है, दो क्रोमेटिड के बीच क्या हो रहा है, क्रॉस हो रहा है, ठीक, एक क्रोमोसोम के एक ही क्रोमेटिड के बीच क्रॉस हो रहा है, लेकिन कैसा क्रॉस हो रहा है, सिंग, सिर्फ सिंगल क्रॉस हो रहा है, एक ही जगह पे ये काट रहा है और एक ही प्रकार का यहाँ पे क्या बन रहा है, जहाँ पे क्या होता है crossing over होता है उसे कहते हैं हम क्याज्मेटा, ठीक है। जहाँ पर crossing over होता है वहाँ पे क्या उस संरचना को कहते हैं हम क्याज्मेटा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक ही एक ही क्रॉस हो रहा है, तो जाहिर सी बात है कि क्याज्मेटा का निर्माण भी क्या होगा, एक ही होगा, ठीक है। यहाँ पे एक ही क्याज्मेटा बनता है, तो इसे कहते हैं हम सिंगल क्रॉस ओवर, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो क्रॉस हुआ तो ये वाला इसके ऊपर चला जाता है, ये नीचे चला जाता है, ठीक है। तो जब हमें जो प्राप्त होता है वो ये क्या है, पेरेंटल है, मतलब इसमें कोई भी क्रॉस नहीं हुआ, ये क्या है, पूरे पेरेंट के समान है। तो दो यहाँ पे क्या है, पेरेंटल है, लेकिन दो क्या है, रिकॉम्बिनेंट है, इनमें crossing over हुआ इसलिए क्या है, रिकॉम्बिनेंट है। इसका क्या हुआ, नीचे वाले का आधा इसके पास चला गया और ऊपर वाले का आधा इसके पास चला गया, इन, इनके बीच क्या हुआ, crossing over हुआ। तो जो इसका सिंगल क्रॉस ओवर का रिजल्ट तो क्या प्राप्त हुआ हमें, दो यहाँ पे प्राप्त हुए क्या, पेरेंटल, ठीक है, दो प्राप्त हुए पेरेंटल और दो क्या प्राप्त हुए रिकॉम्बिनेंट, दो पेरेंटल और दो रिकॉम्बिनेंट यहाँ पे हमें प्राप्त हुए क्या, क्रोमेटिड, ठीक है। तो सिंगल क्रॉस ओवर समझ में आया। क्रॉस ओवर किसके आधार पर करा रहे हैं हम, क्याज्मेटा के, क्याज्मेटा कितने बनेंगे उसके आधार पर हम क्रॉस करा रहे हैं, ठीक है। तो पहला है सिंगल क्रॉस ओवर, जिसमें क्या होता है, सिंगल एक क्रोमोसोम है, ठीक है, एक क्रोमोसोम के दो क्रोमेटिड के बीच क्या होता है, क्रॉस ओवर होता है, और इसमें क्या होता है, एक ही क्याज्मेटा का निर्माण होता है, इसलिए क्या कह रहे हैं हम इसे सिंगल क्रॉस ओवर कहते हैं। दूसरा है डबल क्रॉस ओवर। तो डबल क्रॉस ओवर में क्या होता है, इस प्रकार के crossing over में क्रोमेटिड के बीच दो स्थान पर क्रॉस ओवर होता है तथा दो क्याज्मेटा का निर्माण होता है। डबल मतलब दो क्याज्मेटा, ठीक है। तो जब डबल क्रॉस ओवर होता है तो दो क्याज्मेटा का निर्माण होता है। जो डबल क्रॉस ओवर होता है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है रेसिप्रोकल, एक होता है कॉम्प्लीमेंट्री। तो अब हम देखते हैं रेसिप्रोकल क्याज्मा क्या होता है। तो इसमें दो समान क्रोमेटिड के बीच क्याज्मा का निर्माण होता है, ठीक है। इसमें क्याज्मेटा कितने बनेंगे, क्योंकि डबल क्रॉस है ये, तो क्याज्मेटा का निर्माण दो, दो क्याज्मा का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पे चार प्रकार के क्रोमेटिड है, ठीक है। चार क्रोमेटिड में से क्या होगा, इन दोनों के बीच क्या होगा, क्रॉस होगा। ये माने कि यहाँ पे क्या लगे हैं, जीन लगे हैं, तो इनके बीच में क्या होगा, क्रॉस होगा। तो जहाँ पे ये क्रॉस होगा, ठीक है, ये बी पर दो स्थान पे क्रॉस करेगा और दो क्याज्मेटा का निर्माण होगा, ठीक है। डबल क्रॉस ओवर है, तो इसमें क्या होगा, जीन लगे हैं बी, यहाँ पे एक बी, बी वाले पर क्या कर रहा है, क्रॉस कर रहा है, बी वाले जीन क्रॉस कर रहा है, सी वाला जीन क्रॉस कर रहा है, ठीक है।
तो जब हमें रिजल्ट प्राप्त होता है तो क्या होता है, ए वाला जीन ऊपर ही है तो इसमें कोई भी नया कॉम्बिनेशन नहीं है। तो बी जो जीन था वो क्या चला गया, स्मॉल बी ऊपर चला गया और कैपिटल बी नीचे आ गया, ठीक है। और जो सी था, स्मॉल सी वाला ऊपर चला गया और सी नीचे वाला क्या आ गया, सी वाला नीचे रह गया, ठीक है, सी सी, ठीक। और डी जो था, जो डी था वो क्या चला गया, ठीक है, यहाँ पे ये थोड़ा सा गड़बड़, ये डी है, ये ऐसे चला जाएगा, ठीक है, ये क्या है, स्मॉल डी है, ठीक है, तो स्मॉल डी और डी, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें क्या प्राप्त होता है, रेसिप्रोकल क्रॉस, ठीक है। क्या होता है, दो कियाज्मेटा का फॉर्मेशन होता है यहाँ पे। डबल क्रॉस ओवर का दूसरा टाइप क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री। तो कॉम्प्लीमेंट्री में क्या होता है, दो या तीन क्रोमेटिड के मिलने से दो कियाज्मेटा का निर्माण होता है, ठीक है। यहाँ पे कियाज्मेटा क्या बनेंगे, दो ही बनेंगे क्योंकि डबल क्रॉस है, ठीक है। डबल क्रॉस है, क्या कियाज्मेटा का निर्माण, कियाज्मेटा दो ही बनेंगे, लेकिन क्रोमेटिड तीन क्रॉस ओवर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, सिर्फ ये वाला जो, ये वाला होता है क्या, क्रोमेटिड, चार क्रोमेटिड है, चार क्रोमेटिड में ये वाला क्रोमेटिड में कुछ भी नहीं हो रहा है, ठीक है, ये क्रॉस ओवर में भाग नहीं लेता है, ये तीन जो है वो क्रॉस ओवर में भाग लेते हैं। तो जो दूसरा वाला क्रोमेटिड है ए, इसमें लगे हैं gene A, capital A, capital B, capital C, capital D, ठीक है। इसने क्या किया, क्रॉस किया, तो जो दूसरा तीसरा वाला जो क्रोमेटिड है, ठीक है, जो तीसरा वाला क्रोमेटिड है स्मॉल ए स्मॉल बी वाला, इसने क्या किया, इसके स्मॉल बी ने क्रॉस किया इसके साथ, ठीक है, फिर इसने क्रॉस किया, फिर ये नीचे चला गया, ठीक है। यहाँ पे जो देख रहे हैं यहाँ पे क्रॉस नहीं हो रहा है, ठीक है, सिर्फ कियाज्मेटा का फॉर्मेशन यहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे क्रॉस ओवर होगा, ठीक है। फिर सिर्फ इसने क्या किया, एक ही पे क्रॉस किया, तो यहाँ पे क्या होगा, एक कियाज्मेटा का निर्माण होगा, यहाँ पे एक कियाज्मेटा का निर्माण हुआ। फिर इसने एक क्रॉस किया, ठीक है, इसने क्या किया, फिर तीसरे वाले क्रोमेटिड, फिर चौथा वाला जो क्रोमेटिड है उसने क्या किया, इसके साथ गया और यहाँ पे सी वाले स्थान, सी वाले जीन के साथ क्या किया, क्रॉस किया, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरे कियाज्मेटा का निर्माण हो गया, ठीक है। तो जो कॉम्प्लीमेंट्री है उसमें क्या करें, तीन क्रोमेटिड क्या कर रहे हैं, क्रॉस ओवर में भाग ले रहे हैं, लेकिन कियाज्मेटा का निर्माण कितना है और दो ही कियाज्मेटा का निर्माण हो रहा है। तो जब हमें रिजल्ट प्राप्त होता है, ये क्या प्राप्त होता है, इसने कोई भी क्रॉस ओवर नहीं किया तो ये क्या है, पेरेंटल है, ठीक है। इसने क्रॉस ओवर किया, ठीक है, इसने क्रॉस ओवर किया तो हमें क्या प्राप्त हुआ, ए जो है वो ए के स्थान पे है, स्मॉल बी, ठीक है, ये स्मॉल बी है, ये ऊपर चला जाता है, तो क्या प्राप्त हुआ, स्मॉल बी, ठीक है। और जो सी है वो सी, जो स्मॉल सी है वो क्या चला जाता है, ऊपर चला जाता है, ये सी है ना, ये वाला तीसरे वाला का सी जा रहा है ऊपर, ठीक है, तो ये सी प्राप्त हो गया, ये डी का डी यहीं, ठीक है। ए जीन है, ए जीन ने कोई क्रॉस ओवर नहीं किया, लेकिन जो बी जीन था यहाँ पे कैपिटल बी आ जाता है, ठीक है, जो कैपिटल बी ये वाला, ये ऊपर का नीचे आ जाता है, ठीक है, तो ये कैपिटल बी बाद बाकी इसके ये सेम रहते हैं, ठीक है, हाँ, स्मॉल सी और capital small C small D, ठीक है। इसने क्या किया, इसके ए जीन ने क्रॉस ओवर नहीं किया, बी जीन ने क्रॉस ओवर नहीं किया, लेकिन इसके सी जीन ने क्रॉस ओवर किया, ठीक है। इसका जो सी जीन है वो ए दूसरे वाले के जो दूसरे वाला क्रोमेटिड है इसके सी जीन के साथ क्रॉस ओवर करता है, ठीक है। तो ये हमें सी जीन हमें प्राप्त होगा और डी स्मॉल डी यहाँ पे इसका ही है, ठीक है।
तो इस प्रकार से हमें कॉम्प्लीमेंट्री में क्या प्राप्त हो, तीन रिकॉम्बिनेंट, ठीक है। एक में हो रहा है डबल क्रॉस, इसमें क्या हो रहा है, डबल क्रॉस हो रहा है, ये डबल क्रॉस कर रहा है, ये सिंगल क्रॉस कर रहा है, ये भी सिंगल क्रॉस कर रहा है। तो तीन यहाँ पे रिकॉम्बिनेंट और एक यहाँ पे पेरेंटल हमें प्राप्त होता है, किसमें, कॉम्प्लीमेंट्री में, ठीक है। तो कॉम्प्लीमेंट्री और रेसिप्रोकल समझ में आया किसके हैं, ये दोनों डबल क्रॉस ओवर के हैं। डबल क्रॉस ओवर मतलब दो प्रकार के कियास्मेटा का निर्माण होगा, ठीक है। तीसरा टाइप है इसमें मल्टीपल क्रॉस ओवर। तो मल्टीपल क्रॉस ओवर में क्या होता है कि जब क्या होता है, बहुत सारे कियास्मेटा का निर्माण होता है, ठीक है, और जब बहुत सारे कियास्मेटा का निर्माण होगा तो इसमें बहुत सारे क्या होंगे, क्रॉस ओवर होंगे, ठीक है। तो इसे ही कह रहे हैं मल्टीपल crossing over, ठीक है। मल्टीपल crossing over में दो या दो से अधिक कियास्मेटा का निर्माण होता है और इसमें क्या होता है, बहुत सारे जो क्रॉस ओवर होते हैं वो भी बहुत सारे होते हैं, ठीक है। तो इतना समझ में आया कि जो crossing over है वो क्या होता है। crossing over में, crossing over क्या होता है, दो होमोलोगस और नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच होता है, ठीक है। जो crossing over होता है वो दो होमोलोगस और नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच होता है। इसमें क्या होता है, जेनेटिक मटेरियल का आदान प्रदान होता है। जो जेनेटिक मटेरियल होता है, जीन होते हैं, ठीक है, डीएनए होता है, उसका क्या होता है, आदान प्रदान होता है दो होमोलोगस नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच में, ठीक है। नॉन सिस्टर और होमोलोगस क्रोमोसोम मैंने बता दिए थे, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड क्या होते हैं, ठीक है। उसके बाद है कि जो crossing over है वो महत्वपूर्ण क्यों है। जो crossing over होता है उससे ही हमें क्या पता, उससे ही हमें नई नई कॉम्बिनेशन देखने को मिलते हैं, उससे ही हमें क्या मिलते हैं, नई कॉम्बिनेशन मिलते हैं। इवोल्यूशन में ये क्या करता है, महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। कौन, crossing over, ठीक है। उसके बाद देखिए हमने crossing over के टाइप, तो crossing over की टाइप किसके आधार पर, कियास्मेटा के आधार पर। कियास्मेटा क्या होता है, जब क्या होता है crossing over जिस स्थान पर होता है उसे कहते हैं कियास्मेटा, ठीक है। तो कियास्मेटा के आधार पर crossing over तीन प्रकार के, single cross over, double cross over और multiple cross over. Single cross over में क्या बनता है, एक ही क्रॉस, एक ही कियास्मेटा का निर्माण होता है और सिंगल क्रॉस होता है। डबल क्रॉस ओवर में क्या हो रहा था, दो कियास्मेटा का निर्माण होता है। ये डबल क्रॉस ओवर दो प्रकार के, रेसिप्रोकल और कॉम्प्लीमेंट्री, ठीक है। तो रेसिप्रोकल में क्या हो रहा है, रेसिप्रोकल में दो क्रोमेटिड भाग ले रहे हैं crossing over में, ठीक है, और दो कियास्मेटा का निर्माण हो रहा है। कॉम्प्लीमेंट्री में तीन, दो या दो से अधिक हो सकते हैं, ठीक है। तीन क्रोमेटिड भाग ले रहे हैं और कियास्मेटा का निर्माण कितने हो रहे हैं, दो कियास्मेटा का निर्माण हो रहा है, ठीक है। crossing over में भाग कितने ले रहे हैं, क्रोमेटिड तीन, लेकिन जो कियास्मेटा है उनका निर्माण कितना हो रहा है, दो, ठीक है। तो कियास्मेटा का निर्माण सिर्फ दो हो रहा है, ठीक है। लास्ट था इसमें मल्टीपल crossing over, तीन या तीन, तीन से अधिक जब कियास्मेटा का निर्माण होता है तो इसे कहते हैं हम मल्टीपल crossing over, ठीक है। तो आई होप आज का टॉपिक आपको समझ में आया होगा। Thank you so much guys for watching this video.